जी वो मौका आ गया जिस काम के लिए ये मोटर होम और इसके पीछे ये मोटरसाइकिल रैक लिया है, यानी कि यूएसए में एक इंडियन टूरिस्ट होते हुए एक कंपनी खोल के उसके अंदर मोटरसाइकिल लेने का दिन, क्योंकि यहाँ पे यूएसए में आए हुए हैं मिस्टर MumbikerNikhil, तो वो खड़ी पीछे उनकी मोटरसाइकिल जिन्होंने इंडिया से यहाँ पे भेजी है यूएसए और कनाडा ट्रैवल करने के लिए। तो उनसे भी सारा पूछते हैं कि भैया कार ने वगैरह क्या कस्टम्स प्रोसीजर वगैरह था, कैसे इंश्योरेंस करवाया है सब कुछ, और चाहे आपने खरीदनी हो चाहे अमेरिका या दुनिया में कहीं भी बाइक भेजनी हो, उससे रिलेटेड सारी जानकारी आज की वीडियो में।
बाप रे बाप,
<laughs> अभी तो खुला नहीं हुआ, बंद है ना।
इसका तो मतलब अलग ही मजा होगा।
हाँ, जब स्लाइड आउट निकलती है ना तब इसका पूरा पता लगता है।
मतलब ये तो पूरा बेड बन जाएगा। As a YouTuber, as a traveller समझ सकता हूँ जो किया ना
कहीं भी लगा दिया, सो गए नेक्स्ट तो कैसे चलना है, इसमें जाना है या बाइक पे जाना है?
वो बेस्ट पार्ट है कि वो नई गाड़ी की खुशबू। खुशबू। बाइक पर चलते हैं।
कैमरा तो भी मैंने अपना गाड़ी में छोड़ दिया, क्योंकि बाइक पे पीछे बैठ के जाना, दो बंदे क्या क्या सामान संभालेंगे। क्या लगती है यार ये वाकई, मतलब आप वीडियो में नहीं बता सकते, मेरे को भी मैंने वीडियोस में बहुत देखी है, बट इसका जो साइज और जो इसका फीलिंग और जो इसका मैग्नीट्यूड ऑफ स्प्रेड है ना, कमाल है। ये यहाँ का फ्लैश टैग है, फास्ट टैग।
फास्ट आ गया। कहाँ यहाँ लगा दूँ?
हाँ चल जाएगा।
डिस्टर्ब ना हो ना,
हाँ ये तो ट्रांसपोंडर है, बस आपको डिस्टर्बेंस ना हो।
गिर ना जाए बस। हो गया।
कितने का पड़ा ये?
पच्चीस डॉलर बाकी रिलोड।
बाकी रिलोड कराते रहो। ओके
नहीं, पच्चीस डॉलर का रिलोड किया, दस डॉलर का मिला।
अच्छा, बस ये है कि इसमें शहरों में पैसे बहुत ज़्यादा कटते हैं और बाहर निकल जाओ तो थोड़े कम। इस पे बैठना कैसे है?
हाँ इसमें ऐसा बैठ, अभी जब मैं चढ़ूँगा ना तो आपको सब घोड़े ऐसा बैठना है।
बैठना कैसे इस पे? ओके हाँ ठीक है,
पहले आप इस पे बैठ जाओ, फिर पीछे चले जाओ, तो मैं शूट करता हूँ।
अच्छा ठीक है, ओके। पहले इस पर चढ़ जाऊँ?
हाँ नहीं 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 गिरेगी, घोड़ा है घोड़ा, नहीं गिरती।
गिरेगी तो थोड़ा सांड है।
आप पीछे चले जाओ। ये इधर फुट रेस्ट हो गया, बस इजी सेट है।
ओके सेट है। सपोर्ट भी है इसमें तो बढ़िया पीछे।
अरे बहुत बढ़िया सपोर्ट है, डर भी नहीं लगता।
हाँ, भगवान कसम किसी और के पीछे होता ना मेरे को डर लगता।
दूसरे में डर नहीं लगेगा।
एक्सपीरियंस बंदे के पीछे बैठे हैं।
ओके
पहले तो हेलमेट टकरा रहा है मेरा साला, एडवेंचर बाइक वाला ना।
हाँ ये हेलमेट टकराएगा थोड़ी।
हाँ पीछे रखना पड़ेगा।
देखो हमारा एप्पल कार प्ले फॉर मोटरसाइकिल,
अच्छा एप्पल कार प्ले बढ़िया,
ये ले लेना।
ये लेना पड़ेगा।
अरे नहीं नहीं लिया लगता है भाई ने।
और देखो भाई अभी हम आए हैं जन्नत में।
ओहो कैंडी लैंड आ गया कैंडी लैंड
मोटरसाइकिल की जन्नत है because Mohit भाई को यहाँ पर अपनी बाइक बुक करनी है।
हाँ।
और सीरियस नोट सच में बाइक बुक करनी है।
यहाँ से?
थ्री टेन बोलते हैं ये वाली बाइक का जो वेट है वो लेगा नहीं।
हाँ। वेट बहुत ज़्यादा है हाँ।
उनको यही लेनी थी लेकिन मैंने चलो थ्री टेन लो थ्री टेन भी अच्छी बाइक है। घोड़ा घोड़ा।
नहीं यार घोड़ा ऐसे वो तो तेरी बढ़िया मेरे को तो ये बड़ी लाइट मेरे को लगा था पड़पड़ पड़पड़ करेगी ये तो बहुत ही लाइट और लाइट और स्मूथ।
घोड़ा। हाँ। बहुत लाइट
तो मैंने बैठ के देखा अभी बट ओके ओके ही लगी क्योंकि लाइट है। चलो थ्री टेन देखें क्या रेट बताते हैं। फिर ये मैं ले तो लूँ इसके लिए मेरे को एक्सेसरीज भी काफ़ी लगभग क्रैश गार्ड ये वो लटरम पटरम।
ये नेवर एंडिंग नेवर एंडिंग अब जर्मनी जर्मनी में सबसे सस्ता ये हेलमेट सही नहीं है।
यार इंडिया में कितना सस्ता होता है ये काम।
बड़ा बड़ा यूरोप में चलाओगे ना।
नहीं हेलमेट नहीं ये तो मैंने टेम्परेरी लिया था क्योंकि मेरा साइज़ नहीं अवेलेबल था शोई में। कलर तो अपने को शुरू से काला ही पसंद है तो ये पसंद आ रहा है। वैसे ये रैली वाला कलर भी आता है बट I don't know मेरे को सिंपल ब्लैक हमेशा से ज़्यादा पसंद है। Six seven five zero US dollar एक सिक्के का डिस्काउंट नहीं, क्योंकि इनकी सबसे ज़्यादा बिकने वाली मोटरसाइकिल्स में से एक है। बासठ सौ पचास का वैसे रेट है, मगर कहते हैं कि दो सौ डॉलर हमारी डॉक्यूमेंटेशन फ़ी दो सौ तीन सौ डॉलर प्रिपरेशन फ़ी लटरम पटरम, और अभी इसके अंदर टैक्स नहीं है तो ये इंडिया से भी महँगी पड़ गई क्योंकि टैक्स तो मैं भरूँगा नहीं, क्योंकि भैया ये आउट ऑफ़ स्टेट रजिस्टर होनी है, यानी कि मोंटाना स्टेट में जो मैंने एलएलसी कंपनी यहाँ पे खोली हुई है एक वकील के ज़रिए मोंटाना में तो उसमें टैक्स ना देते हुए भी ये बहुत महँगी पड़ रही है। ऊपर से गर्मी इतनी हो गई है, मगर इंपॉर्टेंट बात ये कि हमने पहले सोचा कि यहीं से उठा लेते हैं, मगर इनको डॉक्यूमेंट्स वगैरह देने में, सब कुछ करने में, बैंक वायर कनाडा से भेजने में हो सकता है दो दिन का टाइम लग जाए सेटअप करने में। और निखिल भाई को सुबह सुबह कल परसों में निकलना है क्योंकि उनकी ऑलरेडी बाइक जो है तीन चार दिन डिले हो गई और उनका बहुत ही लंबा चौड़ा प्लान है, तो इस चक्कर में हो सकता है हम आगे जाके कहीं देखें, क्योंकि मेरे को तो वैसे भी शिकागो की साइड जाना है। मोटर होम के अंदर कुछ प्रॉब्लम्स आ गई हैं, जैसे अभी टीवी लुढ़कता हुआ आपने देखा होगा पिछली वीडियो में अपने आप खुल जाता है, बहुत सारी दिक्कतें हैं। फर्स्ट टाइम मोटरसाइकिल को मोटर होम के पीछे जब बांधना है तो उसको सीखना वगैरह सब करना पड़ेगा, और ये तो दिन में आठ आठ घंटे चलाने वाले हैं भाई साहब, इसके साथ आठ घंटे पीछे मोटरसाइकिल बंदी होगी। और मैं नर्वस इस हिसाब से भी होऊँगा क्योंकि पीछे कोई constant full time all time camera नहीं लगा हुआ जिससे मैं हमेशा मोटरसाइकिल की कंडीशन देख सकूँ। जैसे कोई झटका आता है ना, मेरे को एंजाइटी हो जाती है, यहाँ तो कुछ नहीं खुला, क्योंकि जब कोई साथ में तो बंदा कहता है यार एक मिनट देखियो अभी तो कोई है ही नहीं, और जब मोटरसाइकिल पीछे बंदी होगी और मैं उसको देख नहीं सकूँगा चलती हुई गाड़ी में, तो मेरे को और एंग्जाइटी होगी। इसलिए मैं सोच रहा हूँ अभी जल्दबाजी में ये काम ना करूँ, ज़्यादा टाइम रुके तीन चार दिन और सही। फिलहाल देखते हैं आगे कहाँ की तरफ जाना है। मगर अब आते हैं क्वेश्चंस पे, निखिल भाई से पूछते हैं चल के अंदर। तो ये निखिल भाई से पहले तो मैंने कहा ये पूछें कि भाई आप मोटरसाइकिल आपने भेजी है, एक तो मोटरसाइकिल भेजने का खर्चा, दूसरा कार्नेट जो सबसे ज़्यादा लोगों की वो होती है कि भैया आपने दुनिया भर में भेजना तो कार्नेट जिन लोगों को नहीं पता उनकी नॉलेज के लिए एक जैसे एक हमारा पासपोर्ट होता है एज ए इंडिविजुअल वो गाड़ी का पासपोर्ट होता है।
हम्म। कॉम्प्लिकेशन कार्नेट de passage
हाँ कार्नेट डे पसाज यानी उसको बोलते हैं। और बेसिकली उसका पर्पज़ ये होता है कि अगर आप इंडिया में आपने मोटरसाइकिल खरीदी है या कोई गाड़ी खरीदी है तो अगर आप किसी और देश में उसको भेज रहे हो तो उस देश में वो गाड़ी टेक्निकली इंपोर्ट होगी और उसके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी बनेगी।
हम्म।
मगर अगर वो गाड़ी टेम्परेरीली दूसरे देश में जा रही है, यानी कि छः महीने के लिए या कुछ टाइम के लिए जो भी वो कंट्री अलाउ करती है तो उस देश में इंपोर्ट ड्यूटी नहीं बनती।
टेम्परेरी नहीं लगी हम्म,
मगर अमेरिका कैसे मेक श्योर करेगा कि आप गाड़ी जब यहाँ छः महीने के लिए ले आओगे तो उसको वापस इंडिया लेके जाओगे या यहाँ से किसी और कंट्री में लेके जाओगे? वो कहते हैं जो ड्यूटी आपकी बनती है हमारे पास ड्यूटी रखवा दो और वो ड्यूटी आपको वापस मिल जाएगी जब आप मोटरसाइकिल ले जाओगे।
जाते
और कार्नेट एग्जैक्टली यही करता है कि आप इंडिया में बता देते हो कि मैंने फलाना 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 कंट्रीज जानी है और वहाँ से आपसे उन उन कंट्रीज़ की जो भी ड्यूटी होती है, जैसे मान लो हमने पांच कंट्रीज जाना है, यूएसए जाना है और ऑस्ट्रेलिया जाना है और इजिप्ट जाना है, किसी में fifty percent of the value duty है, जैसे इंडिया में hundred percent of the value duty है, तो इन तीन में से सबसे ज़्यादा जिसकी होगी, मान लीजिए हंड्रेड परसेंट, तो वो सबसे ज़्यादा वाली आपसे ड्यूटी लेके रख लेंगे।
हम्म। हाँ।
ये गारंटी होती है किसी भी कंट्री के लिए कि आपने ड्यूटी कार्नेट वालों को जमा करा रखी है और अगर यहाँ से नहीं निकली मोटरसाइकिल जो स्टिपुलेटेड पीरियड ऑफ टाइम है तो वो कार्नेट वालों से आपके पैसे ले लेंगे।
हाँ। ले लेंगे।
तो ये एक तरीके से गारंटीड सिक्योरिटी हो गई कि आप वापस लेके जाओगे ही जाओगे, राइट।
हम्म।
तो ये सबसे बड़ी कॉम्प्लेक्सिटी है।
करेक्ट
आई थिंक एक्सप्लेनेशन ठीक थी मेरी।
अच्छा एक बहुत एक्सप्लेनेशन
कि अब आ जाते हैं खर्चों के ऊपर कि मैं मैं कल को कहता हूँ जी मैंने अपनी मोटरसाइकिल भेजनी है जिसकी कीमत मान लो दस लाख रुपए है और ये मैंने भेजनी है, चाहे मोटरसाइकिल हो चाहे कार हो चाहे कुछ भी, एक्स वाई जेड कंट्री में, तो अब स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस क्या है?
हम्म। हाँ। हाँ हाँ। हम्म। अभी देखो हर कंट्री का कार्नेट यूएस से कार्नेट लेंगे अलग है इजिप्ट से लेंगे अलग है यूरोप में स्विट्जरलैंड में लेंगे अलग है और इंडिया में अलग है।
हाँ। हम्म।
तो इंडिया की बात करते हैं हम इंडिया से देख रहे हैं।
ठीक राइट
इंडिया में W I A Western Indian Automobile Association ये कार्नेट देता है आपको।
ठीक है।
तो टेक्निकली आपकी जो बाइक की वैल्यू है दस लाख बोला मोहित ने तो आपको टेक्निकली दस लाख ही जमा करने टेक्निकली लेकिन ऑफकोर्स अगर वो उतना नहीं लेते अगर आप अगर ट्रस्ट आया आप पे तो तो वो लेते हैं around ten percent twenty percent twenty percent of your valuation
हम्म। हाँ हाँ। हम्म। Even though you are taking it to a country where hundred percent of the duty is expected.
हाँ।
ये तो मैंने पहली बार सुना।
नहीं because जैसे कि अगर आप के देते हो के टी एम आता तीन चार लाख रुपए की आती है तो आपसे एक डेढ़ लाख रुपए मांगेंगे।
हाँ। हाँ। अच्छा।
मान लो मेरी अपनी अपनी बाइक की बात करते हो तो मैंने भरे पाँच लाख रुपए।
हम्म।
हाँ।
अच्छा, आपकी बाइक कितने की है?
मेरी बाइक टोटल उसका वैल्यूएशन ट्वेंटी एट आता है। अच्छे लोग हैं तो उस हिसाब ट्रस्ट वैल्यू भरोसा नहीं आएगा तो नहीं लेंगे।
ठीक है।
और ये इसलिए लेते हैं बिकॉज़ बहुत सारे लोगों ने अपनी बुलेट वुलेट लेके जाके बाहर बेच दिए।
हाँ।
बोलते एक्सीडेंट हो गया और पूरे पार्ट्स बेच दिए।
हाँ। भेज दी, हाँ।
तो ये होता है स्मगलिंग तो हम थोड़े जाते हैं, हमें लोग जानते भी हैं तो उसका एक बेनिफिट ऑफ़ डाउट मिलता है ऑफिशियली ऐसा नहीं कि पहचान ऑफिशियली बेनिफिट ऑफ़ डाउट मिलता है।
हाँ। जानते हैं हाँ। ऑफिशियली नो डाउट मिलता है। ओके ओके क्योंकि दो नंबरियाँ करने वाला तो है ही ना तो उनको भी तो सेफ गार्ड करना है खुद को।
हाँ। हाँ है। क्योंकि हमारा सब कुछ वहाँ है, उनको पता है और हमारी एज भी है, हमारे पासपोर्ट पे स्टैम्प्स भी है, हम फ़र्स्ट टाइम बाहर नहीं जा रहे हैं।
हाँ हाँ। वो उधर लगे हाँ हाँ।
तो बाइक लोन पे नहीं होनी चाहिए। लोन पे होगी तो वो अलग प्रॉब्लम है, अलग प्रोसेस है।
अलग प्रोसेस है वो बैंक से लाओ ये लाओ वो लाओ क्योंकि
मैंने पाँच लाख रुपए डिपॉजिट दिए, जो कि मैं वापस जब कंट्री जाऊँगा अपनी मोटरसाइकिल लेके और कार्नेट सबमिट करूँगा, वो मुझे पाँच लाख वापस मिल जाएँगे।
हाँ। ठीक है।
अब ये पाँच लाख के अलावा सेवेंटी एट थाउज़ेंड रुपीज़ कार्नेट के लगते हैं, डिपेंड आपको कितने पेजेस चाहिए, फाइव, टेन, ट्वेंटी फाइव से होते हैं।
हम्म। ये फ़ीस है।
ये फ़ीस है।
अच्छा और पेजेस का मतलब ये है कि एक एक रसीद जो आप किसी एक कंट्री जाओगे तो फाड़ के ले ली जाएगी आपसे कि आप इस कंट्री में आ गए एक कार्नेट आपका गया।
अब ये इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि यूएस और यूरोप में कोई लेता नहीं। तो मैंने जो बड़े वाले पेजेस वाले ले लिए, ये मैंने इसलिए लिए कि फ्यूचर में यूज़ कर सकूँ, लेकिन ये मोस्टली एशिया साइड में ज़्यादा यूज़ होता है।
हाँ। एशिया साइड में ज़्यादा है।
मतलब अगर आप इंडिया से निकल के इम्फाल, थाईलैंड वाईलैंड वहाँ चलाते हो पूरा, तो ज़्यादा आपके फाड़ेंगे।
हम्म। राइट।
लेकिन अभी मैं अमेरिका में हूँ, मैं कनाडा जाऊँगा, वापस अमेरिका आऊँगा, कोई चेक नहीं करेगा।
फाड़ेंगे हाँ। कोई नहीं है। यहाँ तक कि आप यूरोप जाओगे तो यूरोप में भी यूएस कनाडा यूरोप नहीं निकालते।
यूरोप तो अमेरिकन अमेरिकन कार्नेट नहीं निकालते, अगर उनको यूरोप में घूमना है, लेकिन अगर अमेरिकन को इंडिया आना है तो उनको कार्नेट निकालना पड़ेगा।
हाँ। जाना है तो कार्नेट चाहिए क्योंकि इंडिया मांगती है।
तो
जैसे अगर मैं यूरोप अपना मोटर होम शिप करता हूँ तो मेरे मो, मेरा मोटर होम डेढ़ लाख यूएस डॉलर का है सवा करोड़ का और वो मेरे को बोले लाओ सवा करोड़ और रखवाओ तो मैं बोलूँगा भाई साहब कहाँ से?
तो बहुत देना पड़ेगा, यहाँ देना पड़ता है।
तो इसीलिए यूरोप का कोई कार्नेट नहीं है तभी मैंने ये लिया था कि यूरोप में भेज सकता हूँ बिना ये कार्नेट के लफड़े में पड़े।
अब आता है ट्रांसपोर्टेशन, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है।
हम्म,
अभी बड़ी बाइक है, सामान है, तो अच्छे से भेजना पड़ेगा। हल्की बाइक होती है, एक बार हिमालयन होती, के होती तो उसका पैकेजिंग उसके हिसाब से सस्ता पड़ता।
ठीक है।
तो पैलेट आता है बाइक का। अभी देखो, मैं जिसके पास गया वो सब बनाता है, आपको बस बाइक जाके देनी है।
हम्म।
They will do a very beautiful packing, because मुझे अमेरिका भेजना था, लेकिन वो पैकिंग का कॉस्ट उसके हिसाब से सिक्सटी सेवन थाउज़ेंड रुपीज़, जो कि बहुत ज़्यादा है।
ओके।
एंड they से कि भाई अगर तेरे को इतना खर्चा नहीं करना तो बेसिक बनाना पड़ेगा, और कुछ भी डैमेज हुआ फिर मुझे मत बोलना।
हाँ।
It's there and lot of people okay with that. वो लकड़ी का पैलेट पे बाइक डाल देते हैं और क्या करते हैं, पूरा ही वो प्लास्टिक से रैप कर देते हैं और वो ऐसे ही भेज देते हैं।
या हाँ। लपेट देते हैं हाँ हाँ।
मैं भी वो कर सकता था, लेकिन कैसा ना डर लगता है, फ़र्स्ट टाइम बाहर जा रहे हैं, हम हमारी प्यारी चीज़ है तो हमें प्यार है तो फिर
राइट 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 हाँ। हाँ। हाँ और बाहर जाके यहाँ पे अगर आके आप कोई रिपेयर या कुछ कराने लगो ना तो लेबर वगैरह बड़ी भारी पड़ती है इससे अच्छा बंदा पहले ही हाँ और टाइम और गया।
बहुत महंगा। पैनियर दब गए, हेडलाइट टूट गई तो क्या करेंगे, किसके पास जाएँगे।
या ठीक है।
अब आता है मेन खर्चा, फोर्टी थाउजेंड इसमें एडेड है, जो आया थ्री लाख नाइन्टी वन आया था, फिर दो लोग आ गए तो per head three two lakh ninety one thousand हो गया।
हम्म। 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 Okay.
This is including packaging.
पर अगर एक बंदा भेज रहा होता तो आपके चार लाख रुपए लगते।
तो ज़्यादा होता तो मेरे हाँ ज़्यादा लगता है। बट इसमें एक और झोल है, इसमें सेटिंग है।
ओके मैं हम्म।
मान लो कि मान मोहित आप इंडिया में, मैं भी हूँ, हमारे और दो दोस्त हैं, हमारे पास पांच बाइक है, पांच बी एम डब्ल्यू जी एस है, तो फिर कंटेनर ले लो।
हम्म। कंटेनर ले लो फिर पूरा। हाँ।
इसमें होता है F C L, full container load, वो आता है two thousand five hundred dollars का कंटेनर, मतलब पकड़ लो कितने दो लाख रुपए हो गए।
या। हाँ।
अब वो कंटेनर पूरा कंटेनर आपका है, उसमें आप बाइक को ऐसे बांध दो, लकड़ी के पैलेट डाल दो, तो आपका पैकेजिंग का खर्चा ही नहीं आएगा।
हाँ। खर्चा ही नहीं आएगा।
तो बेसिकली अगर ज़्यादा लोग जा रहे हैं तो you end up spending very less, कम लोग जा रहे हैं तो you end up spending a lot more.
हाँ। less हाँ। ठीक है तो चलो आपके तीन लाख ये गए छहत्तर हजार कारने के गए पैंसठ हज़ार रुपये इसके गए पैकिंग के, चालीस मान लो चलो।
हम्म हम्म हम्म।
इस तो ये ये कंप्लीट है।
या।
ठीक है, ये तो होगा चलो खर्चा खर्चा। अब प्रोसीजर पे आते हैं। प्रोसीजर ये है कि आप बाइक जो है वहाँ पे आप ये कोई बीच में एजेंसी कराते हो या फ्रेट फॉरवर्डर होते हैं। जैसे मैं फ्रेट फॉरवर्डर करा रहा हूँ जिसकी यहाँ से रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो कस्टम भी वगैरह देखेगा, पैकिंग जो कंसाइनमेंट एक्सेप्ट करेगा, इंडिया से पेपर बनाएगा और उसके बाद जब यहाँ आ जाएगी बाइक तो यहाँ भी रिसीव करेगा और पेपर वगैरह बना के सारा करेगा।
हाँ। हाँ मैं भी वही करेक्ट करेक्ट अभी जो मैंने वहाँ से भेजा उनका था बुहारी वालास।
हम्म। ओके।
तो बुहारी वालास का यहाँ पर कांटेक्ट है अर्थ रिलोकेशन। तो मान लो कि मैं बुहारी वालास हूँ आप अर्थ रिलोकेशन और मैं कुछ भेज रहा हूँ तो बाद में यहाँ पर ज़िम्मेदारी मोहित की इंडिया में मेरी।
ओके। हाँ ठीक। ठीक है ठीक है ठीक आपस में डन।
तो और दोनों एजेंट्स आपसे कंटिन्यूसली बात करते रहते हैं तो वो उसी का पैसा है।
हाँ हाँ।
अगर आपको पैसा बचाना है जैसे कि मैं चाहता तो ये टू लाख नाइन्टी वन की जगह वन लाख फिफ्टी का भी था मेरे पास।
ओके।
लेकिन फिर यहाँ की कस्टम में निकलती नहीं निकलती फंस जाती वापस भेजते फाइन मारते पार्किंग का वो अलग होता।
नहीं निकलती ओके। हम्म हम्म हम्म। हाँ वो अलग हो जाती।
वो मुझे रिस्क नहीं चाहिए था। कंजूसी नहीं की हम यूट्यूबर्स हैं हमें टाइम पे वीडियोस डालने हैं कुछ हो गया हाइप कर दी फिर लोग बोलेंगे क्या है तो कुछ नहीं कर रहा है वैसे तो वो हाँ।
चलो। हाँ नहीं होती है। हाँ। हाँ, फिर हमारी ऑनलाइन छितरौल होती है तो इसीलिए <laughs> हम चांस थोड़ा कम ही ले पाते हैं।
इसके लिए।
अब मैं एक मोटी चीज़ पे आ जाऊँगा, चलो बाइक यहाँ पहुँच भी गई तो उसके बाद सबसे मेन चीज़ आपको यहाँ पे तीन ही कागज़ चाहिए चलाने के लिए। कारने से तो आपकी रजिस्ट्रेशन हो गई, प्लेट तो आपकी इंडिया वाली रहेगी, दूसरा हो गया आपका लाइसेंस, चाहे साथ में इंटरनेशनल भी ले आओ तो बढ़िया, मगर तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल, तीसरा सबसे मेन इंश्योरेंस।
चल इंटरनेशनल चाहिए। हम्म। तो मुझे मेरे जो दोस्त थे जिन्होंने किया उन्होंने बोला इंश्योरेंस मत ले ऐसे ही चला। उनको बोला है मेरे पास लेकिन यूएस में कभी मत करना।
हाँ कभी नहीं करना, ये सुसाइड है एक तरीके से।
ये सुसाइड अगर गलती से भी आपने किसी को टच को मार दिया फिर वो आपकी जान ले लेगा फिर वो देने के देने पड़ेंगे।
हाँ क्योंकि यहाँ पे थर्ड पार्टी इंश्योरेंस इतने खतरनाक होते हैं कि यहाँ पे ना हर बात पे लोग एक दूसरे को सू करते रहते हैं। आपने न्यूज़ में भी देखा होगा, इसने उसको सू कर दिया।
I sue you
यहाँ पे एक वाइफ ने अपने हस्बैंड को सू कर दिया था ये कह के कि जब मैं इससे खाना मांगती हूँ मेरे को थ्री कोर्स मील देता है, मैं मोटी हो रही हूँ।
अरे बाप बोलो इसके लिए?
<laughs> ये यहाँ <laughs> पूरा हाल है इधर।
तो
तो अगर आप किसी को हिट कर दो ना तो आपका तो चलो अपनी हड्डी टूटी या अपनी मोटरसाइकिल खत्म हो गई, बात अलग है, वो तो अपनी जेब का नुकसान है। यहाँ लोग आपको लाइफ टाइम मेंटेनेंस के लिए सू कर देते हैं कि दो दो तीन तीन मिलियन डॉलर दो, मेरी टांग टूट गई, मैं काम पे नहीं जा सकता।
बहुत बुरा। और मैंने इंश्योरेंस सबको पूछा किसी को नहीं पता था। लास्ट में मोहित भाई को पूछा तो कर करके कर करके सिंपल है प्रोग्रेसिव करके एक वेबसाइट है।
हम्म। कर करके हाँ। करके।
आप उसमें आपको बहुत ईजी से बताता हूँ फास्ट बताता हूँ। प्रोग्रेसिव में जाओ गेट कोड लो मोटरसाइकिल जाओ इंटरनेशनल डालो पूरा आपकी बाइक का डिटेल डालो जैसे मैंने बी एमडब्ल्यू डाला मेड डाला कौन सा ईयर डाला सब डाला फिर इंश्योरेंस सेलेक्ट करो जो भी है थर्ड पार्टी उसके बाद आपका विन नंबर पूछता है आपने इंटरनेशनल सेलेक्ट किया करके विन नंबर लेगा।
हाँ। हाँ। हाँ।
अगर मैं इंटरनेशनल सेलेक्ट नहीं करता तो विन नंबर नहीं लेता।
नहीं हाँ क्योंकि यहाँ के विन नंबर चलते और विन नंबर शैसी नंबर होता है ना इंडिया।
थोड़ा थोड़ा कॉम थोड़ा कॉम्प्लिकेशन है मोहित भाई शायद आपको वेबसाइट के थ्रू बता देंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा वो भी कोई डिफ़िकल्ट चीज़ नहीं है।
हाँ। बहुत आसान फॉर्म है, सिंपल। और प्रोग्रेसिव वही कंपनी है जिससे मैंने यहाँ की सबसे बड़ी मोटर इंश्योरेंस कंपनीज में से एक है। मेरा मोटर होम उसी से इंश्योर्ड है और मैं अपनी मोटरसाइकिल लूंगा तो वो भी प्रोग्रेसिव से ही इंश्योर कराऊंगा।
इनको पता देखो आपके पास मल्टीपल ऑप्शन होता है तो मैंने बेसिकली सबसे बेसिक चीज़ लिया है कि अगर मैंने किसी को मार दिया तो उस इंसान का प्रॉपर्टी का और वो सब डैमेज मैं भरूंगा।
हम्म। एक मिलियन तक है ना? वन मिलियन तक।
हाँ वो मैंने वो लिया है एक मिलियन तक पूरा उसका अलग अलग पैसा है लोगों को मारने का कितना गाड़ी को मारने का कितना प्रॉपर्टी डैमेज कितना तीन का अलग अलग है।
हम्म। <laughs> हाँ।
मैंने खुद का जो खर्चा है वो सिर्फ हज़ार डॉलर लिया बिकॉज़ मैं इंडिया से अपना इंश्योरेंस लेके आया हूँ।
हाँ।
तो ये मोट और मैंने बाइक थेफ्ट का इंश्योरेंस नहीं लिया क्योंकि अगर वो लेता तो मेरी बाइक एक्सपेंसिव है तो वो मेरा इंश्योरेंस बहुत महंगा।
हाँ।
देखो मैंने इतने भरे two hundred and seventy seven US dollar एक साल के।
एक साल की और ये बहुत जिसे कहते हैं ना इससे सस्ता इंश्योरेंस मैंने
और अगर मैंने कैंसिल किया जैसे मतलब मैंने अगर मान लो दो महीने उसको कैंसिल कर दिया तो बाकी का जो मेरा पैसा है मेरे अकाउंट में वापस आ जाएगा।
हाँ। वो वापस आ जाएगा। ये डिवाइड बाय ट्वेल्व है। मगर जो पहला महीना है ना उसमें आपसे ट्वेंटी परसेंट के आसपास ले लेते हैं क्योंकि कई लोग कैंसिल कर दे तो ये अपनी कमाई पहले महीने में ही कर लेते हैं आपसे।
हम्म। हाँ।
तो इसीलिए ये one of the best insurance है।
और अगर मैं theft डालता तो मेरा यही टू हंड्रेड सेवेंटी का इंश्योरेंस हो जाता वन थाउजेंड डॉलर।
हाँ क्योंकि उसमें इनको पूरी वैल्यू जो है तीस हज़ार डॉलर के आसपास कवर करनी पड़ती।
और अगर मैं सब सेलेक्ट करता तो दो तीन हजार डॉलर का इंश्योरेंस हो जाता।
हाँ। और सबके अंदर जो मेन चीज़ है वो है इनकी इंजरी कि अगर ये इनको कुछ हो जाए तो पाँच हज़ार डॉलर, दस हज़ार डॉलर, पच्चीस हज़ार डॉलर कितने जो है इंश्योरेंस कंपनी इनकी ट्रीटमेंट की देगी, क्योंकि यहाँ इन कंट्री में बड़ी रिस्क है कि अगर मान लो आपकी कोई बोन डिसलोकेट हो जाए इमीडिएटली अगर आपको स्पोर्ट्स थेरेपी चाहिए हो या कोई भी, तो जो स्पेशलिटी फिजियोथेरेपिस्ट होते हैं ना उनकी कॉस्ट छः सौ छः सौ डॉलर एक घंटे की है।
हम्म।
मेरा गला ख़राब हुआ था आपकी तरह, मैं गया क्लिनिक पे, जो वॉक इन क्लिनिक होते हैं, उसके ऊपर लाइन इतनी थी मैं घबरा के वापस आ गया।
हम्म। हम्म हम्म, हाँ।
और वो खुलता है सिर्फ दो घंटे के लिए शाम को, और अपॉइंटमेंट यहाँ पे यूएस में, और अपॉइंटमेंट यहाँ पे आपको अगर लेके जानी है तीन तीन हफ्ते तक कोई बंद डॉक्टर नहीं है।
अरे बाप ये यूएस कनाडा। हम्म। हाँ यूएस कनाडा
और फिर कहो मैं डॉक्टर हॉस्पिटल चला जाता हूँ इमरजेंसी में डॉक्टर को दिखाने के लिए, चार सौ डॉलर एक कंसल्टेंसी के।
हम्म।
बाकी जी अब जर्नी हमारी शुरू हो चुकी है। अमेरिकन कैंप ग्राउंड में देसी मोटरसाइकिलें पहुंच चुकी हैं और हमने जो है स्टारलिंक नेट वगैरह लगा लिया और ये सारी इन्फॉर्मेशन और आगे की एक्सपीरियंसेस थे आगे की वीडियोस में। बाकी ये वाली पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और चैनल के सपोर्ट के लिए अगर आपको सब्सक्राइब बटन और बेल आइकॉन दबाते जाना बड़ी हेल्प हो जाएगी।